हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, Indian Polity के ट्वेल्थ लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम इमरजेंसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में देखो हमने जो राष्ट्रपति की पावर है उनके बारे में डिस्कस किया था, ये उन स्पेशली जो क्षमादान की पावर है वो सब डिस्कस की, और हमने ऑर्डिनेंस के बारे में डिस्कस किया था कि ऑर्डिनेंस क्या है, अध्यादेश के बारे में सारे पॉइंट डिस्कस किए थे, किस तरीके से अध्यादेश लाया जाता है, क्या अध्यादेश की पावर होती है, वो सारी चीज़ें हमने कवर कर ली हैं। तो आज हम बिना किसी देरी के इमरजेंसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो क्या है इमरजेंसी, यानी कि आपातकाल। देखो आपातकाल है क्या, बहुत सिंपल वर्ड है, हम समझते हैं पहले। आपातकाल का मतलब क्या है? आपातकाल एक ऐसा वर्ड है जिसका मतलब यह है कि भाई जो भी संविधान के अकॉर्डिंग कानून वगैरह बनाए गए हैं, जो भी हमारी व्यवस्था है कि भाई ऐसे ऐसे काम होगा, अगर उस अकॉर्डिंग काम नहीं हो रहा है तो हमें एक स्पेशल मापदंड यूज़ करना पड़ता है, स्पेशल ट्रिक्स यूज़ करनी पड़ती हैं, ताकि जो भी विधि की व्यवस्था है, जो भी हमारा शासन की प्रक्रिया है वो कंटिन्यू रह सके। और इसलिए जो मेथड यूज़ किए जाते हैं उन्हीं को हम आपातकाल के नाम से जानते हैं। अब देखो आपको पता है आपातकाल में काफ़ी तरह की रिस्ट्रिक्शन हो जाती हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अपना रूल्स वगैरह बनाती है, लोगों को इकट्ठा होने बहुत सारी अलग अलग गाइडलाइंस होती हैं, ताकि जो भी अगर मिसमैच हो रखा हो, जैसे आपने काफ़ी बार सुना होगा न्यूज़पेपर में 1975 की जो इमरजेंसी लगी थी, आपातकाल काफ़ी सुर्खियों में रही थी, काफ़ी विवादास्पद मुद्दा भी था। तो ये सारे पॉइंट्स हैं। अब आपको पता है कि उस टाइम पे सारी जो पावर है वो राष्ट्रपति के पास हो जाती हैं, जिस तरीके से वो गवर्न करते हैं उसी तरीके से सारा शासन है वो चलता है। देश में काफ़ी अनस्टेबिलिटी हो जाती है, कोई बार ऐसा इश्यूज हो जाते हैं, उस कंडीशन में इमरजेंसी का यूज है वो किया जाता है। अब देखो जो संविधान निर्माता थे ना, इन्होंने क्या बताया कि भाई अगर संघ जो यूनियन गवर्नमेंट है अगर वो कमज़ोर हो रही है, मतलब वो सही ढंग से काम नहीं कर पा रही है, आपस में जो पावर्स दी गई हैं स्टेट को या और भी तरह की पावर डिस्ट्रीब्यूट की गई हैं, अगर सारी मिसमैच हो रही है, काफ़ी मतलब मामला सारा इधर उधर तहस नहस हो रहा है, उस कंडीशन में आपातकाल का, का जो कॉन्सेप्ट है वो यूज किया जाएगा। हाँ, संविधान निर्माताओं ने तीन तरह के आपातकाल या इमरजेंसी की यहाँ पे प्रावधान है वो किया है। कौन कौन से हैं? पहला तो आता है National Emergency, यानी कि पूरा राष्ट्रीय आपातकाल। फिर दूसरा आता है State Emergency, या फिर इसको कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी के नाम से भी जाना जाता है। तीसरी आती है Financial Emergency. हम आपको एक चीज़ पहले क्लियर कर दूं, हमारे देश में अभी तक Financial Emergency है वो आज तक लागू नहीं हुई है, तो ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। बाकी हर तरह की इमरजेंसी हमारे संविधान में जो मतलब लिखी गई है, जिसके बारे में प्रावधान किया गया है, यानी कि नेशनल और जो State Emergency है वो काफ़ी बार लग चुकी हैं। बस एकमात्र Financial Emergency ऐसी है जो आज तक कभी यूज़ में नहीं लाई गई है। इसको भी खैर आगे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्टिंग में हम National Emergency से डिस्कस करते हैं, यानी कि राष्ट्रीय आपातकाल।
देखो इसका जो प्रावधान है कॉन्स्टिट्यूशन में वो आर्टिकल है 352। आर्टिकल 352 यानी कि तीन सौ बावन जो आर्टिकल है वो ये कहता है कि अगर राष्ट्रपति को दिख रहा है कि भाई साहब बाहर से युद्ध हो रहा है या फिर देश में युद्ध हो रहा हो या फिर हमारे देश के अंदर कोई मतलब आपस में ही सशस्त्र विद्रोह हो रहा हो, उस कंडीशन में वो राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा या अनाउंस है वो कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखो वर्ड इंपॉर्टेंट है, जैसे कि एक तो युद्ध हो गया, जैसे कि भारत पाकिस्तान का युद्ध एग्जाम्पल ले रहे हैं, ये युद्ध होगी कंडीशन। एक बाह्य अटैक, बाह्य आक्रमण, जैसे आप ये मान सकते हो कि बाहर से कोई ऐसा सडनली अटैक हो गया है, जैसे कि I S I S का या किसी और भी तरह की अटैक, तो वो। इसके बाद में एक आता है आपके सामने सशस्त्र विद्रोह। ये सशस्त्र विद्रोह क्या है ये हम देखते हैं, मतलब हमारे देश के अंदर के लोग हैं वो विद्रोह करना शुरू कर दें, शस्त्र वगैरह लेके काफ़ी तोड़फोड़ कर रहे हैं, बहुत उपद्रव मचा रहे हैं, उस कंडीशन को कहा जाता है सशस्त्र विद्रोह। इसके बाद देखो ऐसी है कि जो सशस्त्र विद्रोह वाला कॉन्सेप्ट है ना, ये बेसिकली ऐड किया गया था 1978 में। आपको ये ध्यान रखना है कि 1978 में हमारे संविधान का चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था और उसमें काफ़ी तरह के अमेंडमेंट किए गए थे। क्यों? क्योंकि देखो आपको ध्यान होगा कि उन्नीस सौ पिचहत्तर में इंदिरा गांधी की सरकार थी, यानी कि कांग्रेस की सरकार थी, और 1978 में जब नई सरकार बनी थी तो उस टाइम पे किसकी सरकार बनी थी, बताइए बताइए कमेंट बॉक्स में बताना। खैर आपको बता देता हूँ, 1978 में जनता पार्टी की सरकार बनी थी। तो जनता पार्टी की सरकार ने जो कमियां थी जिसकी वजह से कॉन्स्टिट्यूशन को मतलब काफ़ी मटमैला दिखाया गया 1975 की Emergency में, उन सबको दूर करने के लिए बहुत बड़े लेवल पे अमेंडमेंट किया था संविधान में। वो था 1978 का चौवालीसवां संविधान संशोधन। इसमें बहुत सारी चीज़ें चेंज की गई थी, वो सब हम आगे कवर करने वाले हैं। तो जो सशस्त्र विद्रोह का कॉन्सेप्ट है ये इसी संविधान संशोधन में ऐड किया गया था। इससे पहले यहाँ पे जो वर्ड था ना वो था आंतरिक अशांति, कि अंदर से मतलब देश के अंदर ही अशांति फैल रही है। अब देखो आंतरिक, आंतरिक जो अशांति है ना, ये वर्ड अपने आप में कंफर्म नहीं है, इसकी कोई मतलब एक स्पेसिफिक एरिया नहीं है कि भाई आंतरिक अशांति का मतलब क्या है। और जो 1975 में Emergency लगाई थी इंदिरा गांधी जी ने, वो इसी कॉन्सेप्ट पे लगाई थी कि भाई आंतरिक अशांति है, देश के अंदर अराजकता फैल रही है, तो हम Emergency लगा रहे हैं। तो इसीलिए बाद में 78 के कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में ये प्रावधान किया गया कि नहीं भाई साहब, अगर अंदर के लोग शस्त्र वगैरह लेके मतलब वेपन्स वगैरह लेके विद्रोह कर रहे हैं, मार काट इस तरह की कॉन्सेप्ट आ रहा है, तो ही Emergency लगाई जा सकती है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि सशस्त्र विद्रोह का कॉन्सेप्ट चौवालीसवें संविधान संशोधन में ऐड किया गया था। अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि इसमें और तरह के क्या क्या प्रावधान है Emergency में, वो सारे पॉइंट्स। देखो 1978 था ना, इससे पहले कोई भी ऐसा प्रावधान नहीं था कि भाई जो आपातकाल या Emergency की घोषणा करनी है वो कैबिनेट की सिफारिश पे करनी है। मतलब कि 1978 से पहले ऐसा कोई सीन था ही नहीं कि अगर आपको Emergency लगानी है तो सारी पावर थी वो एक्चुअली देखा जाए तो प्रधानमंत्री के पास होती थी। प्रधानमंत्री जी राष्ट्रपति को बोलते कि हाँ भाई साहब Emergency लगानी है तो लगा दी जाती थी। बट 1978 में क्या किया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन में कि अगर Emergency लगानी है ना तो जो कैबिनेट है ना वो लिख के देगी रिटर्न में राष्ट्रपति को। इसी के बाद राष्ट्रपति अनाउंसमेंट या घोषणा कर सकता है कि हाँ भाई साहब इमरजेंसी यहाँ पे लगाई जाएगी। तो ये यहाँ पे चीज़ ऐड कर दी गई थी कि मतलब कैबिनेट की सिफारिश के बाद ही राष्ट्रपति ये काम कर सकते हैं, अकेले राष्ट्र वो प्रधानमंत्री की मनमर्जी यहाँ पे नहीं चलने वाली है। इसके साथ ही और भी तरह के चेंजेस किए गए थे, और भी तरह के चेंजेस जैसे ये थे। पहले ये सिस्टम था कि जब भी इमरजेंसी की घोषणा की गई है तो 60 दिन का टाइम होता था। जैसे कि आज घोषणा कर दी गई है इमरजेंसी की, National Emergency की, तो इसके बाद 60 दिन का टाइम होता था पार्लियामेंट के पास कि दोनों जो सदन होते थे ना, जैसे लोकसभा और राज्यसभा, वहाँ से सिंपल मेजोरिटी से पास करवाना होता था। ध्यान से सुनना, पहले ये प्रावधान होता था कि भाई साहब जब राष्ट्रपति ने इमरजेंसी की घोषणा कर दी है तो इसके बाद 60 दिन का टाइम होता था पार्लियामेंट के पास कि वो दोनों सदनों से सिंपल मेजोरिटी से इसको पास करवा ले कि हाँ इमरजेंसी है वो लगानी है। लेकिन 1978 में चेंजेस कर दिए गए। 1978 में ये कर दिया गया कि आपके पास सिर्फ और सिर्फ 30 दिन का टाइम है, मतलब 60 दिन का टाइम हटा दिया, 30 दिन में आपको पास करवाना पड़ेगा दोनों सदनों से। और उसके लिए भी कंडीशन क्या रख दी गई है वो भी आपको ध्यान रखना है, वो है स्पेशल मेजोरिटी या विशेष बहुमत, यानी कि स्पेशल मेजोरिटी से आपको लोकसभा और राज्यसभा दोनों से पास करवाना होगा। अब आपके दिमाग में होगा कि बाई चांस अगर लोकसभा डिजोल्व हो जाए तो उस कंडीशन में क्या होगा। अगर देखो जैसे कि अनाउंसमेंट किया राष्ट्रपति ने आज और बाई चांस 2-3 दिन बाद ही लोकसभा डिजोल्व हो जाती है, तो उस दौरान ये करना होगा, राज्यसभा तो आपको पता है कभी डिजोल्व होती नहीं है, तो पहले तो राज्यसभा से वो प्रस्ताव पास करवाना होगा कि हाँ भाई साहब इमरजेंसी आगे रखनी है। इसके बाद में जो ही नई लोकसभा बनी है, मान लो कि नई लोकसभा 3 महीने बाद बन रही है, तो 3 महीने बाद जो ही लोकसभा का पहला सेशन स्टार्ट होता है उस सेशन के 30 दिन में उनको वो प्रस्ताव पास करवाना होगा। मतलब कि सीधी सी बात यह है कि नई लोकसभा जो बन जाएगी तो उसकी जो बैठक है, पहली बैठक, उसमें आपको जल्द से जल्द उसको पास करवाना ही पड़ेगा स्टार्टिंग में 30 दिन में। ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे रखा गया है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। हाँ, ये चीज़ ध्यान रखनी है, दोनों में ही स्पेशल मेजोरिटी का सीन है, लोकसभा और राज्यसभा यहाँ पे दोनों में ही स्पेशल मेजोरिटी से पास करवाना होगा और 30 दिन का टाइम है वो दे दिया गया है। पहले ये टाइम 60 दिन का होता था। इस तरह के चेंजेस उस टाइम पे किए गए ताकि मतलब इसका गलत यूज़ है वो नहीं किया जा सके। इसके बाद में एक प्रोविज़न ये है कि 1978 से पहले ये प्रावधान था कि भाई साहब जो National Emergency का अगर एक बार अनाउंसमेंट या घोषणा हो चुकी है, इसके बाद अगर उसको वापस लेना है तो सिर्फ और सिर्फ वापस लेने की पावर राष्ट्रपति के पास ही होगी। यानी कि अगर इमरजेंसी को वापस विड्रॉ करना है तो सारी पावर है वो प्रेसिडेंट के पास होगी। लेकिन 1978 के नए अमेंडमेंट में ये कर दिया गया कि राष्ट्रपति की अकेले की कोई ज़रूरी नहीं है। अगर ध्यान से सुनना, अगर लोकसभा के सेशन से चले या नहीं चले, कंडीशन सुनना, अगर लोकसभा के वन बाई टेन सदस्य हैं, मान लो कि पाँच सदस्य हैं तो वन बाई टेन कितने हो गए? पचास, यानी कि वन बाई टेन सदस्य अगर स्पीकर को बोले कि भाई साहब आप मीटिंग या मतलब सेशन स्टार्ट कीजिए क्योंकि इमरजेंसी की अब जरूरत नहीं है, तो स्पीकर को सेशन स्टार्ट करना पड़ेगा। और उसमें अगर सिंपल मेजोरिटी से भी ये चीज़ पास हो जाए कि हाँ मतलब ये जो राष्ट्रीय आपातकाल या National Emergency को हटाना है, तो फिर राष्ट्रपति को National Emergency हटानी पड़ती है। हटाने की प्रोसीजर क्या है? पहली बात तो यह है कि आप सिंपल मेजोरिटी से लोकसभा में पास करवा लो, कोई दिक्कत नहीं है, मामला हट जाएगा। अगर सेशन नहीं चल रहा हो तो उस कंडीशन में वन बाई टेन सदस्य हैं वो स्पीकर को, यानी लोकसभा स्पीकर को बोलें कि आप सेशन स्टार्ट कीजिए, और उस कंडीशन के दौरान सेशन स्टार्ट किया जाएगा। और एक स्पेशल सेशन बोलते हैं जिसको, यानी कि विशेष सत्र के नाम से जाना जाता है, तो विशेष सत्र स्टार्ट किया जाएगा और फिर वहाँ पे सिंपल मेजोरिटी पे डिस्कस किया जाएगी आपात इमरजेंसी पे कि ज़रूरी है नहीं है। और अगर सिंपल मेजोरिटी से पास हो गया तो फिर राष्ट्रपति को अनाउंसमेंट करके इस जो National Emergency है इसको विड्रॉ करना होता है। ये हमने आपको अब जो बेसिक चीज़ें थी यहाँ पे वो बता दी है। हाँ, अब बात ये आती है कि भाई अगर एक बार राष्ट्रीय आपातकाल या National Emergency लग गई तो फिर इसका टाइम पीरियड क्या है। देखो इसका टाइम पीरियड तो वैसे अनिश्चित है, मतलब कोई इन्फिनिटी टाइम है, जब तक चाहे तब तक लगाई जा सकती है। बस इसके लिए कंडीशन ये है कि बीच बीच में पार्लियामेंट से इसको मतलब एक तरीके से वेरीफाई करवाना पड़ता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। मतलब आप देखो नॉर्मली आपको एक चीज़ भी पता है कि हमारे संविधान में प्रावधान किया गया है कि दो सत्रों के बीच में मैक्सिमम छः महीने का गैप हो सकता है, छः महीने से ज़्यादा गैप तो अलाउ ही नहीं है। तो मतलब जब भी सेशन स्टार्ट होगा तो उस सेशन में इस चीज़ को हमें वेरीफाई करना पड़ेगा कि हाँ National Emergency को आगे कंटिन्यू रखना है नहीं रखना। अगर वो वेरीफाई हो जाती है तो फिर वो आगे कंटिन्यू रहेगी। और अगर एक बार में इसको आगे एक्सटेंड किया जाता है, जैसे कि आज राष्ट्रपति शासन जो National Emergency स्टार्ट की गई है इम्प्लीमेंट कर दी और लोकसभा राज्यसभा से पास हो गई, तो वो मैक्सिमम एक साल के लिए होती है, एक बार में एक साल के लिए होती है। ध्यान, ये थोड़ा वर्ड इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि अगर जैसे आज बढ़ाई है तो एक साल के लिए बढ़ाई जाएगी, एक साल के लिए बढ़ा दी ठीक है, इसके बाद में मान लो कि छः महीने बाद ही सेशन स्टार्ट हो रहा है कोई, तो सेशन में इसको आगे कंटिन्यू रखने के लिए इसको मतलब डन करना होगा, एक तरीके से वेरीफाई करना होगा सेशन को कि हाँ भाई इमरजेंसी को आगे कंटिन्यू रखा जा सके। अगर जो भी सत्तर है लोकसभा राज्यसभा वो ये बोलते छः महीने बाद कि नहीं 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 इमरजेंसी की जरूरत ही नहीं हटा दो, तो वो एक साल से पहले ही हट जाएगा। बट एक बार में इमरजेंसी का जो मैक्सिमम टाइम पीरियड है वो एक साल तक ही होता है कि आप एक साल से ज़्यादा इसको एक्सटेंड है वो नहीं कर सकते। बट ये ध्यान रखना इन्फिनेटिव टाइम तक के लिए, मतलब इसको एक एक साल करते करते आप सौ साल कितने भी टाइम तक इन्फिनेटिव रख सकते हो, इसमें कोई तरह के चेंजेस नहीं किए गए हैं। तो ये आपको दो फैक्ट रखने हैं, मैं एक बार आपको फिर रिपीट कर देता हूँ।
कि National Emergency है ना, इसको एक बार में एक साल से ज़्यादा नहीं बढ़ाया जा सकता। जैसे आज इसकी घोषणा की गई और लोकसभा और राज्यसभा ने इसको डन कर दिया कि हाँ रखनी है हमें इमरजेंसी, तो वो एक साल के लिए होगी, एक साल के टाइम पीरियड के लिए। बट आपको पता है कि बीच में लोकसभा और राज्यसभा के सेशन भी होंगे, क्योंकि अगर एक साल का टाइम पीरियड है तो भाई सेशन तो होने ही होने हैं लोकसभा और राज्यसभा के। तो उन सेशन में इसको पास करना जरूरी है कि हाँ इमरजेंसी कंटिन्यू रहे। अगर सेशन पास ही नहीं करेंगे कि इमरजेंसी आगे कंटिन्यू रहे तो वहीं पे ख़त्म हो जाएगी। तो ये फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं, बाकी इन्फिनिटिव टाइम के लिए है। अब बात यहाँ पे आती है कि भाई हमारे फंडामेंटल राइट हैं उस पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है National Emergency का। आर्टिकल 20, आर्टिकल 21 और इसी के साथ ही हम बात करें ये दोनों, मतलब आर्टिकल 20 और 21 है ना, ये तो एट एनी कॉस्ट सस्पेंड नहीं होने वाले हैं। चाहे आप जो कर लो, National Emergency में आर्टिकल 20 और 21 को आप सस्पेंड नहीं कर सकते। आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ है, आपको बताइए आर्टिकल 20 क्या है, जल्दी बताइए, कमेंट बॉक्स में बताना। देखो हमने डिस्कस कर ली हैं ये चीज़ें, आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताया करो। आर्टिकल 20 और 21 हैं वो एट एनी कॉस्ट सस्पेंड नहीं हो सकते, ये चीज़ आपको ध्यान में यहाँ पे रखनी है। तो ये फैक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे हो जाता है। अब आपके दिमाग में आया होगा कि अगर राष्ट्रपति शासन या National Emergency लगी है तो भाई जो स्टेट और सेंट्रल के रिलेशन है उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। देखो जो स्टेट और सेंट्रल के जो विधायी रिलेशन है, यानी जो एग्जीक्यूटिव रिलेशन है, इस पर भी इफेक्ट पड़ना है ऑब्वियसली। इसी के साथ ही और, और तरह की बात हम बात करें कार्यकारी पावर्स हैं उस पर भी इफेक्ट पड़ेगा। हाँ एक चीज़ ध्यान रखना, अगर पंजाब में National Emergency लगी होती है ना, पंजाब में आपातकाल लगा हो अकेले पंजाब में ही, उसका इफेक्ट है ना अदर स्टेट पे नहीं पड़ता। ये हमारे संविधान में प्रावधान किया गया है। क्योंकि देखो पंजाब का बॉर्डर पाकिस्तान के काफ़ी ज़्यादा टच करता है और वहाँ पे कई बार इमरजेंसी लगा दी जाती है, तो उस कंडीशन में ये प्रावधान किया गया है कि भाई अगर अकेले पंजाब पे इमरजेंसी लगाई गई है तो उसका इफेक्ट अदर स्टेट पे नहीं पड़ेगा। बाकी अगर किसी स्टेट पे लगाई जा रही है इमरजेंसी, National Emergency, तो उसका इफेक्ट है वो पड़ सकता है। तो ये चीज़ आपको एक छोटा सा फैक्ट यहाँ पे ध्यान रखना है। ऐसे क्वेश्चन कई बार यूपीएससी पूछ लेती है। और बात यह है कि जब इमरजेंसी लग जाती है तो राष्ट्रपति है वो राज्यपाल को गाइडलाइंस निर्देश दे सकता है। इसी के साथ ही जो भी कोई बिल वगैरह हो उसकी सहमति के लिए राष्ट्रपति बोल सकता है कि अभी आप बिल को संभाल के रखो, क्योंकि देखो उस टाइम पे मैक्सिमम पावर है वो सेंटर के पास जाती है, तो स्टेट को जो कुछ काम करना होता है वो सेंटर से पूछ पूछ के करना पड़ता है, मनमर्जी से वो कुछ नहीं कर सकते। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ती हैं। बाकी देखो ये एक चीज़ है कि जब National Emergency लगती है ना तब स्टेट की सरकार चलती रहती है। ऐसा नहीं है कि स्टेट की सरकार बर्खास्त हो जाती है, स्टेट अपने काम करते रहेंगे, बट ये है कि इससे उनका कोई बिल वगैरह हो गया, कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट काम है, उन कामों को एक्चुअली सारा काम सेंट्रल की देखरेख में होगा, वो खुद नहीं कर सकते, मतलब उन पर कहीं ना कहीं थोड़ी लिमिट है वो लग जाती है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। एक सेकेंड, हाँ, एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, अगर आपको पता है कि इमरजेंसी जब लग जाती है ना तो राज्य सूची के जो विषय होते हैं ना उनके ऊपर भी सेंट्रल है वो एक्चुअली कानून बना सकती है। लेकिन एक फैक्ट ध्यान पे रखना है यहाँ पे जो आपको कंफ्यूज यूपीएससी कर सकती है, वो फैक्ट ये है कि अगर आपातकाल के दौरान पार्लियामेंट है वो राज्य सूची के यानी कि स्टेट लिस्ट के किसी भी टॉपिक पे अगर कानून बना रही है ना, वो कानून जब National Emergency खत्म हो जाएगी उसके छः महीने तक ही वैलिड है। अब यहाँ पे एक फैक्ट इंपॉर्टेंट है, अगर छः महीने बाद उसको स्टेट वो हटा दे, तोड़ मरोड़ दे, तब तो वो मतलब वैसे ही टूट वूट जाएगा। अगर उसको स्टेट चेंज नहीं कर रहा है, जो का तो कंटिन्यू कर रहा है, तो वो ख़त्म नहीं होगा। मतलब अगर स्टेट देख रहा है कि हाँ ठीक है अच्छा कानून बनाया है पार्लियामेंट ने, इसको कंटिन्यू रखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, अदरवाइज स्टेट चाहे तो छः महीने बाद ही उसमें तोड़ फोड़ है वो कर सकता है। तो ये फैक्ट आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। अब हम बात करते हैं प्रशासन यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में क्या क्या थोड़े चेंजेस हैं वो आते हैं। देखो बात ऐसी है, एडमिनिस्ट्रेशन के मामले में ऐसी है कि शांति व्यवस्था है, इसी के साथ ही और हम बात करें कम्युनलिज्म की बात हो, रेलवे प्रॉपर्टी की सुरक्षा हो, सेना के लिए जो आर्मी के लिए सड़क वगैरह है या फिर इंफॉर्मेशन के जो भी साधन वगैरह हैं, इनके लिए आपकी जिम्मेदारी स्टेट की होती है नॉर्मली। तो ये सारे काम उस टाइम पे सेंटर के पास रहेंगे, तो सेंटर इसके लिए स्टेट को कुछ गाइडलाइंस दे सकती है कि भाई आप थोड़ा पैसा यहाँ यहाँ पे लगाइए, ऐसे ऐसे कीजिए। इसी के साथ इसी की पुलिस व्यवस्था हो गई, उसके लिए कह सकते हैं कि आप पुलिस को इस यहाँ पे मतलब डिप्लॉय कीजिए। स्टेट को ये गाइडलाइंस माननी होती हैं, क्यों? क्योंकि ये विषय तो सब वैसे स्टेट लिस्ट के आते हैं, बट अभी National Emergency है तो देश इंपॉर्टेंट है, इसीलिए यहाँ पे सारी जो पावर है वो राष्ट्रपति यूज करता है। बात करें हम वित्तीय संबंध के बारे में कि वित्तीय संबंध है उस पर क्या इफेक्ट पड़ता है। देखो राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान है ना, जो राष्ट्रपति होता है वो गवर्नर को गाइडलाइंस दे सकता है कि भाई जो भी मनी बिल वगैरह है वो आप संभाल के रखो एक बार, ऐसे मतलब जो धन विधेयक है, फाइनेंशियल बिल हैं, इनको आप ऐसे ही पास मत कीजिए, या फिर मेरे लिए आप इनको एक तरीके से रिजर्व करके रखिए, बाद में देखा जाएगा कि इंपॉर्टेंट है तब इनको मतलब एक तरीके से ग्रांट दी जाएगी, अदरवाइज इनको रोक के रखा जाएगा। तो इस तरीके के प्रावधान यहाँ पे किए गए हैं। मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट के बारे में मैंने आपको बता दिया कि आर्टिकल 20 और 21 को आप एट एनी को सस्पेंड नहीं कर सकते, बाकी आप उनको सस्पेंड कर सकते हो। सस्पेंड किया गया है, देखो यहाँ पे खत्म नहीं किया जा सकते, कुछ टाइम के लिए टेम्परेरी उनको सस्पेंड किया जा सकता है, बाकी फंडामेंटल राइट को ऐसा नहीं है कि आप सारे को खत्म ही कर दोगे, खत्म नहीं किए जा सकते। ये तो देख लिया हमने आर्टिकल 352 या National Emergency. अब हम देखते हैं State Emergency. देखो State Emergency को राज्य आपात कई नाम है इसके, या इसको राष्ट्रपति शासन president rule के नाम से भी जाना जाता है और इसको कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी के नाम से भी जाना जाता है। एक सबसे इंपॉर्टेंट पहला फैक्ट यहाँ पे वो ये आता है कि भारत सरकार एक्ट था एक 1935, वहाँ से ये प्रोविज़न लिया गया है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। भारत सरकार जो एक्ट है 1935, वहाँ से राज्य आपातकाल या फिर हम बात करें State Emergency, राष्ट्रपति रूल की जो कॉन्सेप्ट है शासन का, वो यहाँ से लिया गया है। है क्या, किस बेसिस पे लगाया जाता है? देखो इसके बेसिस पे तीन मेन क्राइटेरिया हम देख लेते हैं। सबसे बड़ी बात यह है, अगर स्टेट का शासन सही ढंग से गवर्न नहीं हो रहा है, स्टेट की सरकार सही ढंग से काम नहीं कर पा रही है, तो सही ढंग से काम करने का मतलब क्या है, जो प्रावधान कॉन्स्टिट्यूशन में किए गए हैं उसके बेसिस पे अगर स्टेट की सरकार काम नहीं कर रही है तो राष्ट्रपति स्टेट की सरकार को बर्खास्त करके राज्य आपातकाल लगा सकता है। जैसे करंट की हम बात करें तो जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर में आपको पता है कि पहले पीडीपी और बीजेपी गवर्नमेंट का अलायंस की सरकार थी और उस टाइम पे महबूबा मुफ्ती वहाँ की मुख्यमंत्री थी, बट बाद में अलायंस टूट गया तो इसीलिए वहाँ पे किसी के पास मेजोरिटी नहीं थी और शासन ढंग से नहीं किया जा रहा था, तो इसीलिए वहाँ पे State Emergency या हम बात करें राज्य आपातकाल, राष्ट्रपति शासन है, वो इम्प्लीमेंट कर दिया गया था। तो ये है बेसिकली जो मेन मुद्दा हमने की, मतलब कि अगर संवैधानिक तरीके से शासन नहीं चल रहा है राज्य में तो सरकार को बर्खास्त किया जा सकता है। सरकार अगर सारा ही काम मनमर्जी से करने लग जाए तो उस कंडीशन में ये प्रावधान किया गया है। अब हम थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लेते हैं इसका, ताकि और चीज़ अच्छे से क्लियर हो जाए। हम देखते हैं आर्टिकल 355। देखो आर्टिकल 355 ये कह रहे हैं कि केंद्र की यह जिम्मेदारी है या केंद्र का यह कर्तव्य है कि वो स्टेट को बाहरी बाहरी आक्रमण, यानी कि बाहर से कोई आक्रमण हो रहा हो या फिर इंटरनल इंस्टेबिलिटी हो या फिर आंतरिक अशांति हो, उस कंडीशन में स्टेट की रक्षा करे। मतलब कि स्टेट की सुरक्षा की जिम्मेदारी सेंटर की है, ठीक है। ये तो कहता है आर्टिकल 355। इसके बाद में एक आर्टिकल हुआ है 365। आर्टिकल 365 ये कहता है कि यदि राज्य केंद्र का उचित जो प्रशासनिक गाइडलाइन है वो नहीं मान रहा है तो राष्ट्रपति यह अनाउंस कर सकता है कि भाई इस राज्य का शासन है वो संविधान के अकॉर्डिंग नहीं चल रहा। क्या कहा है मैंने, ढंग से सुनना। यदि राज्य केंद्र का कोई उचित प्रशासनिक निर्देश यानी कि जो एडमिनिस्ट्रेशन गाइडलाइंस है वो नहीं मान रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट की, तो राष्ट्रपति यह अनाउंस कर सकता है कि भाई इस राज्य का काम स्टेट जो इस सॉरी इस स्टेट का जो काम है वो संविधान के अकॉर्डिंग नहीं चला जा रहा है, रूल्स के अकॉर्डिंग, तो इसीलिए यहाँ पे इमरजेंसी लगाई जाएगी। और इसका प्रावधान किया गया आर्टिकल 356, यानी कि State Emergency आर्टिकल 356 में प्रावधान के तहत लगाई जाती है। तो अब आपको समझ में आया होगा कि आर्टिकल 355, 365 और 356 है, इन तीनों को मिला के ही State Emergency कंप्लीट होती है। क्योंकि 355 क्या कहता है कि स्टेट सेंटर की जिम्मेदारी है कि भाई वो स्टेट है इसकी रक्षा करे।
अब स्टेट की रक्षा करनी है और अगर स्टेट में काम ढंग से नहीं हो रहा है तो फिर भाई ये है ना कि सेंटर को डायरेक्टली अपने पावर हाथ में लेनी पड़ती है और इसीलिए आर्टिकल 356 का यूज किया जाता है और फिर वहाँ पे State Emergency या राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में लगाया गया था। यहाँ पे वर्ड है एक, वो बहुत ध्यान रखना आपको, संवैधानिक तंत्र, कि अगर संवैधानिक तंत्र या संविधान के तहत जो सिस्टम बनाया गया है स्टेट का वो फेल हो जाता है, विफल या फेल हो जाता है, उस कंडीशन में राष्ट्रपति यहाँ पे राष्ट्रपति शासन या State Emergency लगा सकता है। तो ये आपको फैक्ट ऐसा कैसा ध्यान में रखना है। अब थोड़ा सा एक बार हम दोनों को रिवाइज कर लेते हैं ताकि चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। एक साइड देखते हैं 352 और एक साइड है 356। 352 क्या है? राष्ट्रीय आपातकाल या National Emergency, और 356 क्या है? State Emergency या फिर हम बात करते हैं president rule. ठीक है, 352 में देखो तीन पैरामीटर हैं, इसी के बेसिस पे लगाई जा सकती है। कौन कौन से? या तो युद्ध हो गया हो भारत का किसी के साथ, या फिर बाहर से आक्रमण कर दिया हो, I S I S कोई भी हो सकता है मान लो, और तीसरा सशस्त्र विद्रोह है। इन तीन क्राइटेरिया की कंडीशन पे ही आप National Emergency इंडिया पे लगा सकते हो। और यहाँ पे क्या सीन है, कोई स्पेशली गाइडलाइन नहीं है, बस एक वर्ड लिखा गया है यहाँ पे कि अगर संवैधानिक तंत्र फेल हो जाता है तो उस कंडीशन में लगाया जाएगा। अब संवैधानिक तंत्र कई तरीके से फेल हो सकता है भाई, कोई भी बात ऐसी हो सकती है, मतलब इसमें दायरा बहुत बड़ा है, किसी भी बेसिस पे आप एक तरीके से लगा सकते हो, क्योंकि संवैधानिक तंत्र विफल का तो बहुत सारे क्राइटेरिया हो सकते हैं कुछ भी। यहाँ पे तो क्या है कि तीन वर्ड फिक्स कर दिए कि युद्ध हो जाए, बाहर से आक्रमण हो जाए, या फिर इंडिया के अंदर ही सशस्त्र विद्रोह हो जाए, उस कंडीशन में आप National Emergency लगा सकते हो। बट यहाँ पे ऐसे तीन वर्ड फिक्स नहीं किया गया है, यहाँ पे ये ये कहा गया है कि अगर संविधान के अकॉर्डिंग सिस्टम नहीं चल रहा है तो फिर अब भाई साहब संविधान के अकॉर्डिंग सिस्टम की तो क्या मतलब हुआ, आप किसी भी बात पे लगा सकते हो, बोल दोगे कि पुलिस को ऐसे काम करना था, पुलिस ने ऐसे नहीं किया, यहाँ पे इसने करप्शन कर लिया, कुछ भी आप क्राइटेरिया दे सकते हो और इमरजेंसी लगा सकते हो। तो मतलब इसका दायरा बहुत बड़ा है। बट आर्टिकल 352 में क्या है, स्टेट की गवर्नमेंट जो की तो चलती जाएंगी, स्टेट के ऊपर कोई हस्तक्षेप नहीं है, वो आराम से अपनी सरकार बनाते चलते रहेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तो भाई साहब स्टेट सरकार चला ही नहीं पा रहा है, इसीलिए लगती है, तो यहाँ पे स्टेट की सरकार है वो बर्खास्त या खत्म कर दी जाती है। इसके बाद में बात यह है कि आर्टिकल 352 के तहत National Emergency लगाई जाती है तो संसद यानी कि जो पार्लियामेंट है वो राज्य सूची के ऊपर कानून बना सकती है, यानी कि स्टेट लिस्ट पे कानून बनाती है। जैसा कि हमने डिस्कस भी किया था कि वो कानून छः महीने तक वैलिड होते हैं, बाद में जब इमरजेंसी खत्म हो जाती है तो। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तो भाई साहब डायरेक्टली ओबियसली ये जो पावर है वो या तो राष्ट्रपति मतलब या फिर हम बात करें तो राज्यपाल, राष्ट्रपति और राज्यपाल दोनों अपनी देखेंगे कैसे क्या करना है उस तरीके से। तो ये हमने दोनों का डिफरेंस है वो यहाँ पे देख लिया है। अब थोड़ा सा इसका क्राइटेरिया और पॉइंट हम देख लेते हैं। हाँ, ये आपको ध्यान में रखना है कि राष्ट्रपति शासन अगर लगाना हो ना, यानी कि हम बात करें यहाँ पे State Emergency 356 की, तो संसद के जो दोनों सदन है ना, वहां से 60 दिन में सिंपल मेजोरिटी, ये ध्यान रखना है, 60 दिन में साधारण बहुमत से पास करवाना है, बस काम खत्म। और एक बार में एक साल से ज़्यादा नहीं लगाया जा सकता। जैसे कि आज अनाउंसमेंट किया कि भाई साहब State Emergency लगानी है, अब वो State Emergency एक साल तक के लिए लगाई जा सकती है, बट उस State Emergency को आज जैसे राष्ट्रपति ने अनाउंस किया है तो 60 दिन के भीतर भीतर लोकसभा और राज्यसभा दोनों से सिंपल मेजोरिटी से पास करवाना है, ठीक है, और आगे काम चलता रहेगा। अब बात यह आती है कि एक साल तो कंप्लीट हो गया, फिर क्या करना है। देखो एक साल अगर कंप्लीट हो गया ना, उसके बाद में कंडीशन आती है। अगर एक साल से आगे हमें State Emergency को कंटिन्यू रखना है तो दो कंडीशन है। पहली कंडीशन तो ये है कि National Emergency, यानी कि अगर उस देश, उस राज्य में, जैसे कि हम अभी एग्जांपल करें जम्मू एंड कश्मीर में, कि जम्मू एंड कश्मीर में अगर वापस एक साल के बाद इमरजेंसी को कंटिन्यू रखना हो, State Emergency की बात की जा रही है, थोड़ा ध्यान से सुनना, देखो काफ़ी थोड़ा मतलब आपको कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है। अगर एक साल State Emergency लग जाती है, इसके बाद अगर इसको आगे एक्सटेंड करना होता है ना, तो इसके लिए दो कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। अगर उन दोनों में से कोई सी कंडीशन भी फुलफिल नहीं है ना, तो आप उसको आगे एक्सटेंड नहीं कर सकते। ध्यान रखना, इस National Emergency में क्या था, National Emergency यानी कि राष्ट्रपति जो, जो राष्ट्रीय आपातकाल था, उसमें यह प्रावधान किया गया था कि आप एक एक साल करके इन्फिनिटिव टाइम तक एक्सटेंड कर सकते हो। बट State Emergency में ये कहा गया है कि आप पहली बार तो एक साल तक एक्सटेंड कर सकते हो, इसके बाद में अगर आपको एक साल से आगे एक्सटेंड करना है तो पहली कंडीशन ये है कि अगर उस राज्य में या तो National Emergency लगी होनी चाहिए। अगर National Emergency उस राज्य में लगी है तो उस दौरान तो भाई वहाँ पे इलेक्शन हो ही नहीं सकते, तो मतलब आपको आगे कंटिन्यू रखनी पड़ेगी। दूसरी कंडीशन ये है कि जो निर्वाचन आयोग है वो ये कह दे कि भाई साहब माहौल बहुत ख़राब है, यहाँ पे इलेक्शन कराना मुश्किल नहीं है। जैसा कि अभी जम्मू एंड कश्मीर के सिनेरियो में कहा गया था इलेक्शन कमीशन के द्वारा कि माहौल ठीक नहीं है, ऐसे माहौल में जो न्यूट्रल इलेक्शन है वो पॉसिबल नहीं है, इसलिए आप State Emergency या राष्ट्रीय जो सॉरी State Emergency या फिर हम बात करें राष्ट्रपति शासन को कंटिन्यू रखिए। इन दो ही कंडीशन में आप उसको एक साल के बाद आगे बढ़ा सकते हो। और ऐसे जो मैक्सिमम टाइम पीरियड है ना वो थ्री ईयर्स तक है, यानी कि state emergency at any cost तीन साल से आगे नहीं बढ़ा सकते। तीन साल के अंदर अंदर स्टेट के अंदर इलेक्शन करवाने की जिम्मेदारी होती होती है, उसको इलेक्शन एट एनी कॉस्ट करवाने ही होंगे। बस पहली बार में एक साल, इसके बाद में दोनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। इनमें से दोनों कंडीशन एक साथ नहीं, कोई सी भी एक, या तो ये कि भाई यहाँ पे National Emergency लगी है, या फिर ये कि इलेक्शन नहीं हो सकते, माहौल बहुत ज़्यादा ख़राब है। इन दो ही क्राइटेरिया के बाद में आप वहाँ पे आगे एक्सटेंड कर सकते हो।
तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि state emergency at any cost तीन साल से आगे एक्सटेंड नहीं हो सकती और National Emergency है वो आपको पता है इन्फिनिटिव टाइम तक के लिए होती है, उसको आप चाहे जितना तक बढ़ा सकते हो। तो देखो ये हमने डिस्कस कर ली। अब इसके कुछ इफेक्ट हैं वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे और वो आज इवनिंग में या फिर आज नाइट में आपको मिल जाएगा। आज दो लेक्चर रहेंगे, कल भी दो लेक्चर हैं वो आपको मिलेंगे, क्योंकि फिर वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो फिलहाल के डिस्कशन में इतना ही है। तो thank you, thank you very much for discussion.